जितनी भी JSSC की वैकेंसी है वो लटक रही है, ठीक है। आप यही मान लीजिए कि सर पहली बार JSSC का नोटिफिकेशन दो हज़ार इक्कीस के दिसंबर में आया है, पहली बार, और अभी सितंबर दो हज़ार चौबीस चल रहा है। एक प्रक्रिया तीन साल में पूरी नहीं हो पाई है। क्या आप पंचवर्षीय योजना ला के बैठे हैं कि एक एग्जाम को पंचवर्षीय योजना करवा रहे हो? बताइए, सेंट्रल में JSSC जेई होता है, एक साल के अंदर ज्वाइनिंग हो जाती है उनकी। आप लोग जो चाह रहे हैं नोटिफिकेशन में लिख दीजिए कि JSSC का एग्जाम देना है तो साथ में आंदोलनकारी भी बनना है। आप तीन साल से बताइए ना, तीन साल से यही वैकेंसी नहीं फाइनल कर पा रहे हैं, तो जो आने वाले बच्चे हैं उनके लिए आप वैकेंसी कब निकालोगे? हमारी कोई मंशा नहीं है सर, हमें सरकार से कोई दुश्मनी नहीं है, बस ये है कि हम लोग मजबूर हो गए हैं JSSC जा जा के इंतज़ार करते करते कि आज ज्वाइनिंग होगी हमारी, आज हमारी जॉब लगेगी। हम अपनी आ, बात सरकार तक और JSSC तक पहुँचाने के लिए सर बहुत नए नए तरीके अपनाएंगे, जिससे आ, क्या हो कि हम हम हमारा जो बातें हैं वो लाइट में आए।
नमस्कार। साल के अंत महीने में विधानसभा के चुनाव हैं, आ, कुछ ही दिन के बाद जो है आचार संहिता संभवतः लग जाएगा। हमारे साथ कुछ JSSC के छात्र हैं, जूनियर इंजीनियर के छात्र हैं। आ, इनका कहना है कि ये आ, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो रिजल्ट होता है, मेरिट लिस्ट आता है, वो नहीं आया है। पहली पहला जो डी बी हुआ था उसका रिजल्ट आ गया है, मेरिट लिस्ट आ चुका आ गया है, लेकिन दो महीना बीत गया है, अब तक जो है आ, मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुआ है। ऐसे ही कुछ अभ्यर्थी हमारे साथ है। क्या संख्या आप लोगों की और क्या मांग कर रहे हैं,
सर हम लोग की टोटल संख्या एक सौ उनचालीस है, जो JSSC के द्वारा सेकेंड डी वी लिस्ट प्रकाशित किया गया, उनमें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया और हम लोग को डेट दिया गया तेईस जुलाई से लेकर तीस जुलाई के बीच में कि आइए अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराइए। तो जितने भी बच्चे हैं वहाँ पे जाके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराए और आज लगभग दो महीने हो गए हैं और उस जो डी वी हम लोग कराए हैं जो रिजल्ट आना है अभी तक नहीं आया है। जबकि सर जो फर्स्ट डी वी का रिजल्ट है वो विद इन वीक आ गया था, उसमें कैंडिडेट हज़ार प्लस थे, हज़ार प्लस कैंडिडेट का डी वी का रिजल्ट विद इन वीक आ गया, ज्वाइनिंग हो गई, और हम लोग मात्र सौ प्लस स्टूडेंट हैं, उनका डी वी का रिजल्ट दो महीने से पेंडिंग है। सर बताइए।
क्यों ऐसा हो रहा है, क्या लग रहा है?
सर पता नहीं सर, हम लोग JSSC जाते हैं तो बोलते हैं रिजल्ट आ जाएगा। हम लोग सचिव सर से भी काफ़ी बार मिले हैं, लगभग दो बार हम भी मिल चुके हैं और भी स्टूडेंट जाके मिले हैं, लेकिन उनसे बस यही बोला जाता है कि अंदर काम चल रहा है, रिजल्ट आ जाएगा, काम चल रहा है, रिजल्ट आ जाएगा, बट कब आएगा कुछ पता नहीं है सर। और झारखंड में आपको पता है सर इलेक्शन है, आचार संहिता लग सकती है, हमारा पेज फंस सकता है सर ज्वाइनिंग का और हमारा रिजल्ट का। लेकिन हमें इस सरकार से उम्मीद है सर, हम भरोसा करते हैं कि ये जो सरकार है हमें ज्वाइनिंग लेटर दे। हम उम्मीद करते हैं कि हमारा रिजल्ट जल्द से जल्द प्रकाशित हो और इसी सरकार हेमंत जो हमारे मुख्यमंत्री हैं उनके हाथों से हम नियुक्ति पत्र ग्रहण करें, ये हम उम्मीद करते हैं सर। और हमें कोई मंशा नहीं है कि हम प्रोटेस्ट करें, पिछले बार भी हम लोग किए थे, उसके रिजल्ट आया कि विद इन वीक हमारा रिजल्ट आ गया। हमारी कोई मंशा नहीं है सर, हमें सरकार से कोई दुश्मनी नहीं है, बस ये है कि हम लोग मजबूर हो गए हैं JSSC जा जा के इंतज़ार करते करते कि आज ज्वाइनिंग होगी हमारी, आज हमारी जॉब लगेगी। अंततः हम लोगों ने डिसाइड किया है कि कल से राजभवन के समक्ष शांतिपूर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन करेंगे सर।
ठीक है, क्या लग रहा है, उम्मीद है? क्योंकि वक्त कम है और आप लोग लगातार कह रहे हैं कि सब जगह जा कर के थक चुके हैं। प्रोटेस्ट करने के बाद लग रहा है कि बात सुनी जाएगी आप लोग?
सर हमारा तो फंडामेंटल राइट है सर प्रोटेस्ट करना, और उम्मीद करते हैं, उम्मीद पे दुनिया कायम है सर। और हम अपनी बात सरकार तक और JSSC तक पहुंचाने के लिए सर बहुत नए नए तरीके अपनाएंगे, जिससे आ, क्या हो कि हम हम हमारा जो बातें हैं वो लाइट में आए।
विभाग गंभीर नहीं है क्या? क्या लगता है?
सर जे एक बात तो मैं यही बोलूँगा सर कि JSSC
इतनी लाइट क्यों ली? इससे पहले भी जेई के जो जिनकी जिनको रिजल्ट आ चुका था, जिनको नियुक्ति पत्र दे दिया गया था, वो लोग जो है उनको एक तरह से कहें पोस्टिंग नहीं हुआ था, वो लोग पोस्टिंग के लिए भी जो है बार बार परेशान रहे।
सर यही समस्या है सर, यही समस्या है सर, जितनी भी JSSC की वैकेंसी है वो लटक रही है।
ये स्थिति क्यों है?
ठीक है, आप यही मान लीजिए कि सर पहली बार JSSC का नोटिफिकेशन दो हज़ार इक्कीस के दिसंबर में आया है, पहली बार, और अभी सितंबर दो हज़ार चौबीस चल रहा है। एक प्रक्रिया तीन साल में पूरी नहीं हो पाई है, अभी भी JSSC की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है। तो सर क्या आप पंचवर्षीय योजना ला के बैठे हैं कि एक एग्जाम को पंचवर्षीय योजना करवा रहे हो? बताइए, सेंट्रल में JSSC जेई होता है, एक साल के अंदर ज्वाइनिंग हो जाती है उनकी, और भी गेट जैसे एग्जाम होते हैं वो रिजल्ट एक दिन पहले घोषित कर देते हैं, रिजल्ट का डेट होता है एक दिन पहले घोषित कर देते हैं रिजल्ट। आप लोग मतलब क्या करना चाहते हैं सर, हम लोग क्या करें बताइए? आप बोल दीजिए भैया कि आप लोग जो चाह रहे हैं नोटिफिकेशन में लिख दीजिए कि JSSC का एग्ज़ाम देना है तो साथ में आंदोलनकारी भी बनना है। हम पहले डीबी के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सेकंड डीबी के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद हो सकता है ज्वाइनिंग के लिए करें, ये कब तक करें? और हम तो चाहते हैं सर, देखिए ये चीज़ें ना हो, हम लोग कर रहे हैं, हमारे जूनियर, ये हमारे जूनियर को ना करना पड़े। आप तीन साल से बताइए ना, तीन साल से यही वैकेंसी नहीं फाइनल कर पा रहे हैं, तो जो आने वाले बच्चे हैं उनके लिए आप वैकेंसी कब निकालोगे? आने वाले बच्चे के लिए कब वैकेंसी निकालोगे बताइए?
ठीक ठीक, क्या लग रहा है, हो जाएगा रिजल्ट आ जाएगा?
देखिए, उम्मीद पे तो दुनिया कायम रहती है और हम भी उम्मीद कर रहे हैं कि ये जो सरकार है, हेमंत सरकार, ये हमारा हमारी बातों को सुने और रिजल्ट जल्द से जल्द प्रकाशित करे।
ठीक है, आप लोग भी जेई के छात्र हैं, क्या लग रहा है अब धरना देने से क्या रिजल्ट हो जाएगा, जारी हो जाएगा?
यस। हाँ, तो सरकार से तो उम्मीद लगा के बैठे हैं कि जल्द से जल्द हमारा रिजल्ट जारी किया जाए, बाकी देखा जाएगा क्या होता है क्या नहीं।
आप?
सरकार से निवेदन है कि जल्द से जल्द फाइनल लिस्ट जारी करें। जहाँ चाह होती है वहाँ राह होती है, तो इसी उम्मीद में हम लोग यहाँ पे धरना लिए हुए हैं।
तो देखिए, ये सारे जो हैं जे ई के छात्र हैं जो सेकंड डी वी के बाद जो है मेरिट लिस्ट का जो रिजल्ट है उसका इंतज़ार कर रहे हैं। कह रहे हैं कि अगर रिजल्ट नहीं आता है तो ये लोग कल से जो है अनिश्चितकालीन के लिए जाएंगे आप लोग धरना के लिए।
अनिश्चितकालीन जा रहे हैं।
अनिश्चितकालीन के लिए ये लोग धरना पर बैठेंगे और एक ही जो रास्ता बचा है वो धरना है और धरने से ही जो है ये अपनी मांग को सुनवा सकते हैं, पूरी करवा सकते हैं। आ, शुक्रिया।
हमें ही वोट देना बेटी। इस बार नौकरी में साठ प्रतिशत का महिला आरक्षण देंगे। पैसा?
पिछले बार भी जे एम एम वालों ने पचास प्रतिशत का वादा किया था, हमको तो मिला नहीं। और आपको? हमें तो नहीं मिला, आपको मिला क्या?
इन महिलाओं को तो नौकरी में पचास प्रतिशत आरक्षण नहीं मिला, आपको मिला क्या?
The follow up dot in. Like, share, and subscribe. w w w dot the follow up dot in.